मैं आज एक सुझाव देना चाहता हूँ वैक्सिन बनाने का काम केवल दो कमपनिया ना करें कई कई कमपनियों को वैक्सिन बनाने में लगाया जाए केंदर सरकार इन दोनों कमपनियों से वैक्सिन बनाने का फार्मूला ले ले और उन सभी कमपनियों को दे दे जो सुरक्षित तरीके से वैक्सिन बना सकती है ऐसे कठिन समय में केंदर सरकार के पास पावर है कि वो ये कर सकती है वैक्सिन बनाने का फार्मूला सारवजनिक करके उन कमपनियों को दे सकती है जो वैक्सिन बनाना चाहती है और ये सुनिश्चित किया जाए कि भारत में जो भी प्लांट वैक्सिन बनाने में सक्षम है उन सब में वैक्सिन का उत्पादन होना चाहिए और हर भारतवासी को वैक्सिन लगनी चाहिए यही एक तरीका है जिसके द्वारा हम जल्दी से जल्दी सबी भारतियों को वैक्सिन लगा पाएंगे आपको यादो जब पहली लहर आई थी हमारे देश में पीपी किट की कितनी किलत थी कितना संघर्ष करना पड़ता था पीपी किट लेने के लिए सोचो अगर उस टाइम के वल दो कंपनियों को पीपी किट बनाने का अधिकार होता तो क्या आज देश में पीपी किट मिलते लिकिन ऐसा नहीं हुआ आज कई भारतिया कंपनिया पीपी किट बना रही है इसलिए हम किसी और पे पीपी किट के लिए निर्भर नहीं है भारत में बहतरीन इंडस्टिलिस्ट है हमारे पास दुनिया की सबसे बड़ी फार्मा कंपनिया है हमारे पास विश्व के सर्वश्रेष्ट वैज्ञानिक है मैं निश्चित तोर पे ये कह सकता हूँ कि यदि उन्हें अफसर दिया गया तो वे अपना भरपूर सहयोग देंगे वैक्सिंग का उत्पादन करने वाली कंपनियों के लाब का एक अंश हम रॉयल्टी के रूप में उन दोनों कंपनियों को दे सकते हैं जोनोंने मूल फॉर्मूले की खोज की है मुझे पूरा विश्वास है कि इस तरह हम अगली करोना की लहर के पहले भारत के हर नागरिक को सुरक्षा कवच प्रदान कर पाएंगे मेरा केवल एकी मकसद है कि किस तरह हम सब मिलकर हर भारते को करोना से बचा पाएं जैहन